नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Drishti Teaching Exams में। आज हम लोग UGC NET JRF के प्रथम प्रश्न पत्र में ही शिक्षण अभिवृत्ति के एक महत्वपूर्ण बिंदु को लेकर बात करेंगे। हम लोग पढ़ेंगे शिक्षण की आगमन विधि को लेकर, या आप ये कहिए हम लोग शिक्षण के इंडक्टिव मेथड को लेकर बात करेंगे। जब हम शिक्षण अभिवृत्ति पढ़ते समय शिक्षण की विधियों को लेकर पढ़ रहे होते हैं और शिक्षण की विधियों में जब हम व्यक्तिगत शिक्षण विधियां या आप यूं कहिए विद्यार्थी केंद्रित शिक्षण विधियों को लेकर पढ़ते हैं, तब हमारे सामने दो विधियां आती हैं। इन दोनों को साथ-साथ पढ़ा जाता है वैसे तो, आगमन और निगमन विधि, inductive method and deductive method. तो आज हम बात कर लेंगे आगमन विधि को लेकर। आगमन विधि की ठीक विपरीत है निगमन विधि। तो आप ये कह सकते हैं कि इंडक्टिव मेथड का ठीक विपरीत मेथड है डिडक्टिव मेथड। आगमन विधि की ठीक विपरीत विधि कौन सी है? निगमन विधि। यदि आपने आगमन विधि को ध्यान से पढ़ लिया, आगमन विधि को अच्छे से समझ लिया, तो आप निगमन विधि को भी अच्छे से समझ जाएंगे, आसानी से समझ जाएंगे। अब ये आगमन विधि क्या है, एक तो आप ऐसे समझ लीजिए जैसे हम आगमन विधि को लेकर समझते हैं। तो आगमन विधि में क्या होता है कि जैसे इस विधि के बारे में कहा जाता है कि ये विधि व्याकरण शिक्षण की वैज्ञानिक विधि है, यानी कि इस विधि का प्रयोग हम यदि व्याकरण के शिक्षण के लिए किया जाए तो सर्वोत्तम माना जाता है। आप ये भी कह सकते हैं कि व्याकरण शिक्षण की ये सर्वोत्तम विधि है, आप ये भी कह सकते हैं। ये आप लिख लेंगे तो आपको ध्यान भी रहेगा। व्याकरण शिक्षण की सर्वोत्तम विधि, व्याकरण शिक्षण की सर्वोत्तम विधि, या आप ये कह सकते हैं व्याकरण शिक्षण की वैज्ञानिक विधि। वैज्ञानिक विधि। अब ये स्पष्ट हो जाएगा कि क्यों कहा जाता है। देखिए, इस विधि में क्या होता है कि सबसे पहले जो भी विषय वस्तु पढ़ाई जा रही है उस विषय वस्तु से संबंधित उदाहरण विद्यार्थियों को दिए जाते हैं। जो विषय वस्तु विद्यार्थियों को, जो भी वस्तु विषय वस्तु पढ़ाई जानी है, जो विषय पढ़ाया जाना है, उस विषय से संबंधित उदाहरण विद्यार्थियों को दिए जाते हैं और फिर उन उदाहरणों के आधार पर नियम या सिद्धांत स्थापित किए जाते हैं।
बात समझ आई? आप इसको किताबी भाषा में कुछ इस प्रकार से कह सकते हैं कि इस विधि में विशेष जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं या घटनाएं होती हैं उनका विद्यार्थी निरीक्षण करते हैं, उनका विद्यार्थी विश्लेषण करते हैं और विश्लेषण कर लेने के उपरांत सामान्य नियम विकसित करते हैं या सिद्धांत विकसित करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि इस विधि में उदाहरणों से नियम की ओर पहुंचा जाता है। इस विधि में नियम से, उदाहरण से नियम की ओर जाते हैं। तो ठीक, अब आप समझिए निगमन विधि में क्या होगा, ठीक इसके विपरीत हो जाएगा। यानी कि उस विधि में क्या होगा, निगमन विधि में क्या होगा, उस विषय वस्तु से संबंधित जो पहले से स्थापित नियम है या पहले से विकसित सिद्धांत हैं वो पहले दिए जाएंगे और उनके आधार पर फिर उदाहरण दिए जाएंगे। जैसे आप समझिए हम गणित पढ़ते हैं, जैसे कक्षाओं में आपने जब गणित पढ़ा होगा तो शिक्षक क्या करते थे कि पहले आपको वो फॉर्मूला या जो भी चीजें होती थी पहले आपको वो बता दी कि भाई सूत्र क्या है इनको हल करने का। आप उन सूत्र को देखते थे, उस सूत्र को समझते थे, फॉर्मूले को समझते थे, उसके आधार पर आप फिर आगे एग्जाम्पल्स को सॉल्व करते थे। वो क्या है? वो डिडक्टिव मेथड है, वो निगमन विधि है। हम बात करें जैसे आगमन विधि की, तो यहाँ क्या होगा, विषय वस्तु से संबंधित उदाहरण पहले दिए और उन उदाहरणों से फिर नियम या आप कहिए सिद्धांत, सिद्धांत की ओर जाते हैं। ठीक है, यानी कि इस विधि के यदि मैं आपसे कुछ प्रमुख शिक्षण सूत्र को लेकर बात करूं तो हम क्या कहेंगे, इस विधि के प्रमुख शिक्षण सूत्र क्या हो जाएंगे। जैसे एक सूत्र तो हमने बात कर ली कि हम उदाहरण से नियम या सिद्धांत की ओर जाते हैं, यानी कि उदाहरण जो चीज हमें ज्ञात है, जिसके बारे में हमें जानकारी है, उससे एक ऐसे बिंदु की तरफ जाते हैं जिसके बारे में जानकारी नहीं है। यानी कि आप ये भी कह सकते हैं कि ज्ञात से अज्ञात की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर। यदि आप निगमन विधि पे जाएंगे तो आप क्या करेंगे, ज्ञात से ज्ञात की ओर, ठीक इसका विपरीत कर लेंगे, ठीक इसके विपरीत है निगमन विधि। हम ये भी कह सकते हैं कि जैसे उदाहरण तो विशिष्ट होते हैं, उदाहरण तो विशिष्ट होते हैं, जब हम नियम की तरफ जाएंगे तो नियम सामान्य होता है। तो एक शिक्षण सूत्र क्या कह देंगे, विशिष्ट से सामान्य की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, क्योंकि उदाहरण विशिष्ट होता है, एक नियम है, वो नियम फिर सभी उदाहरणों पर लागू होगा। कोई सिद्धांत है, वो सिद्धांत तो उसके सभी नियम उस उदाहरण पर सभी उदाहरणों पर लागू होते हैं, लेकिन प्रत्येक उदाहरण तो अपने आप में विशिष्ट है ना, प्रत्येक उदाहरण अपने आप में विशिष्ट है। आप यह भी कह सकते हैं कि हम मूर्त से मूर्त से अमूर्त की ओर जाते हैं। मूर्त क्या है? यानी कि जिसका कोई रंग, रूप, रेख, आकार है, जिसको हम देख रहे हैं, जिसका हम विश्लेषण कर रहे हैं, जो उदाहरण है। और वहां से फिर किसकी तरफ जाएंगे? नियम या सिद्धांत की ओर जाएंगे, जिसको हम नहीं देख रहे, जिसको हम नहीं जानते, हम विकसित करेंगे ना उसको। तो हम मूर्त से अमूर्त की ओर जाते हैं। आप ये भी कह सकते हैं हम स्थूल से सूक्ष्म की ओर जाते हैं। आप यह भी कह सकते हैं कि हम सरल से कठिन की ओर जाते हैं। क्या कह सकते हैं? सरल से कठिन की ओर, क्योंकि उदाहरण तो सरल है, फिर कोई नियम स्थापित करना, कोई सिद्धांत विकसित करना वो कठिन काम है, वो क्या हो जाएगा? कठिन काम हो जाएगा। तो क्या कह सकते हैं, इसके शिक्षण सूत्र क्या हो जाएंगे? सरल से कठिन की ओर। इन्हीं का आप विपरीत कर लेंगे निगमन विधि में। निगमन विधि में क्या कह देंगे कि पहले वहां नियम सिद्धांत बताए जाते हैं, उसके बाद उदाहरण दिए जाते हैं, एग्जाम्पल बाद में दिए जाते हैं। यानी कि अज्ञात से ज्ञात की ओर, सामान्य से विशिष्ट की ओर, अमूर्त से मूर्त की ओर और कठिन से सरल की ओर। तो निगमन विधि के शिक्षण सूत्र क्या हो जाएंगे? ठीक इसके विपरीत हो जाएंगे। यहां हमने कहा स्थूल से सूक्ष्म की ओर, निगमन विधि में क्या कह देंगे कि सूक्ष्म से स्थूल की ओर। बात समझ में आ गई होगी यहां तक कि। यदि इस विधि के गुण को लेकर आपसे पूछा जाए कि आगमन विधि के गुण क्या होते हैं, आगमन विधि के गुण, आगमन विधि के गुण क्या होंगे? देखिए कुछ बातें जो आप डेराइव कर सकते हैं अपने स्तर पर ही, उनको लेकर समझ लीजिए। जब उदाहरण से किसी नियम या सिद्धांत को विकसित करना हो, स्थापित करना हो, तो सीधी सी बात है कि विद्यार्थियों का जो मानसिक विकास होगा वो अधिक होगा, जो चिंतन का स्तर होगा वो अधिक होगा, विद्यार्थियों का जो अधिगम है वो अधिक वास्तविक होगा। एक जगह आप समझिए कि आपको नियम दिया गया और उस नियम के आधार पर आपको कुछ उदाहरण हल करने हैं। आप गणित का उदाहरण लीजिए, गणित विषय पढ़ते समय आपको शिक्षक ने कोई फॉर्मूला बता दिया, कोई सूत्र बता दिया, आपने उस सूत्र को याद किया। जैसे मान लीजिए कि आपको सूत्र दिया गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर और आपको ये सॉल्व करके पूरा दिखा दिया गया कि A square plus two B plus B square. इसके आधार पर आपको प्रश्न दिए गए तो आप उन प्रश्नों को करते चले जाएंगे, दिमाग क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा।
क्यों? क्योंकि आपको ये फॉर्मूला पता है, इसके आधार पर आपको क्या करना है, सारे सवाल हल करने हैं। आप ऐसा करते भी होंगे, जब आप अभ्यास करते थे गणित के प्रश्नों का तो आपको जो फॉर्मूला पता है उस फॉर्मूले पर आधारित यदि दस प्रश्न आपको करने हैं तो आप उन दस के दस प्रश्नों को हल कर देंगे। लेकिन जब बात आए आगमन विधि की कि आपके सामने उदाहरण है और उदाहरण से फिर कोई नियम या सिद्धांत विकसित करना है, तब क्या होगा? जो मानसिक चिंतन है, जो रचनात्मक चिंतन है, वो अधिक होगा। यानी कि इस विधि का एक गुण क्या हो जाएगा कि इस विधि में विद्यार्थी उदाहरणों का या घटना हम कह सकते हैं, तथ्य हम कह सकते हैं, उनका विश्लेषण करते हुए सामान्य नियम या सिद्धांत स्वयं निकाल लेते हैं। इसका मतलब है कि इस विधि के उपयोग द्वारा विद्यार्थियों का मानसिक विकास सरलतापूर्वक हो जाता है। मानसिक विकास क्या कहेंगे आप? विद्यार्थियों का मानसिक विकास सरलतापूर्वक हो जाएगा। जबकि ठीक इसके विपरीत निगमन विधि में क्या होगा? निगमन विधि में इस स्तर का मानसिक विकास नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वहां रचनात्मक चिंतन का अभाव पाया जाएगा। यहां रचनात्मक चिंतन एकदम होगा, क्योंकि विद्यार्थियों को कोई नियम स्थापित करना है, कोई सिद्धांत विकसित करना है। बात समझ में आई होगी। फिर दूसरी बात, इस विधि में जब विद्यार्थी अधिगम करेगा तो उसे अधिगम के जो तीन स्तर हैं, यदि आपने पहले कक्षाएं देखी होंगी तो हमने तीन स्तर को लेकर पढ़ा है, इसी चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएंगी। इसमें स्मृति स्तर पर अधिगम की बात की है, स्मृति स्तर पर शिक्षण की बात की है, बोध या अवबोध स्तर पर अधिगम की बात की है, शिक्षण की बात की है, और विमर्शी स्तर पर शिक्षण अधिगम की बात की है। यानी कि इस विधि में क्या होगा कि विद्यार्थी जब किसी बिंदु को सीखेगा, अधिगम करेगा, तो विद्यार्थी को अधिगम करने के इन तीनों स्तरों को पार करना होगा। यानी कि विद्यार्थी का जो अधिगम है वो प्रभावी अधिगम हो जाएगा, वास्तविक अधिगम हो जाएगा। यदि हम शिक्षक के दृष्टिकोण से बात करें तो शिक्षक का जो शिक्षण है वो प्रभावशाली शिक्षण हो जाएगा। क्यों? क्योंकि विद्यार्थी को अधिगम के प्रत्येक स्तर को पार करना पड़ता है। अधिगम के प्रत्येक स्तर पार करना होता है, चाहे स्मृति स्तर की बात आए, चाहे बोध या अवबोध स्तर की बात आए या विमर्शी स्तर की बात आए, तो विद्यार्थी को तीनों स्तर पर अधिगम करना होता है। शिक्षक को तीनों स्तर पर ही शिक्षण कार्य कराना होता है। बात एकदम आसानी से समझ में आई होगी। फिर हम ये कहेंगे कि इस शिक्षण विधि का एक गुण ये हो जाएगा कि विद्यार्थियों में जो ज्ञान अर्जित करने की या ज्ञान अर्जन की जो रुचि है, ज्ञान अर्जन की जो रुचि है वो बढ़ती है और वो विधि, वो रुचि निरंतर बनी रहती है। विद्यार्थियों में ज्ञान अर्जन की जो रुचि है वो निरंतर बनी रहती है। क्यों? क्योंकि वहां रचनात्मक चिंतन है। वहां विद्यार्थियों में जब विद्यार्थी किसी नियम या सिद्धांत को विकसित कर लेते हैं तो विद्यार्थियों में आत्मविश्वास का स्तर बढ़ जाएगा। ये क्या होंगे? आगमन विधि के गुण हो जाएंगे। अब आगमन विधि के कुछ दोष भी होंगे, तो हम अगली बात कर लेंगे आगमन विधि के दोष को लेकर कि आगमन विधि के दोष क्या हो जाएंगे। अगली हेडिंग आप बना लेंगे, आगमन विधि के दोष। अब एकदम अपने स्तर पे अपनी जो विचार हैं उनको क्रियाशील कीजिए, विचार प्रक्रिया को क्रियाशील कीजिए और समझ लीजिए क्या होगा इस विधि का प्रयोग करने से। जब विद्यार्थी अपने स्तर पर नियमों का, नियमों को विकसित करेंगे, सिद्धांतों को विकसित करेंगे, वो किसी तथ्यों का विश्लेषण करेंगे, घटनाओं का विश्लेषण करेंगे, तो विद्यार्थी स्वयं जब निष्कर्ष निकालेंगे, किसी नियम तक पहुंचेंगे, सिद्धांत तक पहुंचेंगे, तो क्या होगा कि विद्यार्थियों को कार्य को करने में समय अधिक लगेगा। और मैंने अभी कहा आपसे कि यदि किसी शिक्षण विधि में समय अधिक लग रहा है, विद्यार्थियों का श्रम अधिक लग रहा है, शक्ति अधिक लग रही है, तो वो विधि उत्तम विधि तो नहीं हो सकती। एक दोष क्या हो जाएगा कि इस विधि का प्रयोग करने से समय और शक्ति दोनों अधिक लगते हैं। समय और शक्ति कहिए, श्रम कहिए, अधिक लगते हैं, यानी कि ये अपव्ययी हो जाएगी समय के दृष्टिकोण से, यह विधि अपव्ययी हो जाएगी श्रम के दृष्टिकोण से। बिंदु स्पष्ट हुआ। और एक इस विधि का सर्वप्रमुख दोष तो यही है कि यह विधि अपने आप में स्वयं में अपूर्ण है। यह विधि अपने आप में अपूर्ण है। कैसे है स्वयं में अपूर्ण? स्वयं में अपूर्ण कैसे, अपने आप में अधूरी कैसे है यह विधि? जैसे इस विधि में विद्यार्थियों ने इस विधि का प्रयोग करके, इस विधि के माध्यम से जो नियम स्थापित किया या कोई सिद्धांत विकसित किया, हम ये कहते हैं। अब उस नियम या सिद्धांत की सत्यता की परख भी तो करनी होगी। उस नियम या सिद्धांत की वैधता, उसकी विश्वसनीयता, उसकी सत्यता भी तो जांचनी होगी। तो उसकी सत्यता की जांच करने के लिए ये विधि किस पर निर्भर हो जाएगी? निगमन विधि पर निर्भर हो जाएगी। क्यों? क्योंकि निगमन विधि में पहले नियम या सिद्धांत बताए जाते हैं, उसके बाद उदाहरण दिए जाते हैं।
वहां नियम सिद्धांत से उदाहरणों की ओर जाते हैं, उसका शिक्षण सूत्र वो है। यानी कि इस विधि के द्वारा जो सिद्धांत या नियम विकसित किया गया है उसकी सत्यता की जांच करने के लिए यह विधि निगमन विधि पर निर्भर है, अर्थात यह विधि स्वयं में अपूर्ण है। और यदि कोई विधि स्वयं में अपूर्ण है तो ये उस विधि का गुण नहीं हुआ, ये उस विधि का दोष हुआ और एक प्रमुख दोष हुआ। बिंदु स्पष्ट हुआ। एक दोष आप यह कह सकते हैं, ये भी इसका एक प्रमुख दोष है इस विधि का, कि यह विधि हर आयु वर्ग के लिए उपयुक्त नहीं है। हर आयु वर्ग से मतलब क्या हुआ, हम कहें सीधे सीधे कि यह विधि छोटी कक्षाओं के संदर्भ में छोटी आयु के विद्यार्थियों के लिए उपयोगी नहीं है। क्यों? क्योंकि छोटी कक्षा के जो विद्यार्थी होंगे उनमें उतना रचनात्मक चिंतन नहीं होगा कि वो किसी उदाहरण या किसी घटना को देखकर तथ्य का विश्लेषण करके वो कोई नियम या सिद्धांत विकसित कर ले। तो एक दोष इस विधि का क्या हो जाएगा कि छोटी आयु के विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त नहीं है, उपयुक्त नहीं, या आप कह सकते हैं उपयोगी नहीं है। आप यह भी कह सकते हैं कि हर आयु वर्ग के लिए यह विधि उपयोगी नहीं है, तो ये इस विधि का दोष हो जाएगा। मैं ये उम्मीद करता हूं कि आगमन विधि को लेकर, इंडक्टिव मेथड को लेकर आपके कुछ विचार बने होंगे, बेहतर समझबूझ का विकास हुआ होगा। ठीक इसके विपरीत है निगमन विधि। इसके जो हमने शिक्षण सूत्र की बात की है, इसके जो हमने गुण दोष की बात की है, ठीक इसमें विपरीत कर लेंगे आप तो निगमन विधि समझ में आ जाएगी। मैं ये पूरी उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा बताई गई ये शिक्षण विधि, आगमन विधि, आगमन पद्धति आपको आसानी से समझ में आई होगी। कुछ नया तो आपने आज भी सीखा ही होगा, कक्षा आपके लिए रोचक रही होगी। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे किसी अगली क्लास में किसी अगले नए बिंदु के साथ। Till then bye bye, have a nice day.